नमस्कार, मैं इमराना हिंदुस्तानी और आप देख रहे हैं Bijnor Express. बिजनौर के अफजलगढ़ क्षेत्र के गांव भिक्कावाला निवासी पूर्व प्रधान विनोद काला ने बताया कि उनके 42 वर्षीय भाई सुशील काला सेना में तैनात थे। वर्तमान समय में वे हेडक्वार्टर एच क्यू बारह रैपिड जैसलमेर राजस्थान में आर्मी इंटेलिजेंस कोर में सूबेदार के पद पर थे, जो रविवार की सुबह किसी सरकारी कार्य से अपने एक साथी के साथ स्कूटी द्वारा तनोट बाईपास पर निकले थे, जहां एक डंपर की चपेट में आने से सड़क हादसे में उनकी मौत हो गई। वहीं साथी सलामत बच गया। घटना की जानकारी होने पर उनके विभागीय अधिकारियों द्वारा परिवार को जानकारी दी गई। साथ ही जैसलमेर के सूबेदार समुंदर सिंह व सूबेदार रोशन सिंह छह छह सेना के जवानों के साथ मृतक के शव को लेकर गांव भिक्कावाला उनके पैतृक गांव लाए, जहां अंतिम दर्शन के बाद रामगंगा घाट पर सेना के जवानों सहित क्षेत्र के भूतपूर्व सैनिक संगठन के सदस्यों सहित सैकड़ों लोगों ने पुष्प अर्पित कर मृतक आत्मा को श्रद्धांजलि दी। वहीं सूबेदार समुद्र सिंह द्वारा मृतक सैनिक सुशील के पुत्र दिव्यांशु को तिरंगा भेंट किया गया। पुत्र दिव्यांशु ने अपने पिता को मुखाग्नि दी। मृतक सैनिक के शव यात्रा में क्षेत्र के सैकड़ों गणमान्य लोगों ने शिरकत की। वहीं घटना से पूरे क्षेत्र में शोक की लहर है। पूर्व प्रधान विनोद काला के यहाँ सतावना देने वालों का तांता लगा हुआ है। देखिए अफजलगढ़ से हमारे संवाददाता संगम चौहान की रिपोर्ट। पर करवाने के लिए संपर्क करें मलिक पीओपी कॉन्ट्रैक्टर नूर मस्जिद वाहिद नगर नजीबाबाद।
बिजनौर की सभी ताज़ा खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को बेल आइकन पर क्लिक कर सब्सक्राइब करें।